नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों आज के इस सेशन में हम Pavement Design को पढ़ेंगे। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं Unacademy पर, और जैसा कि आप सभी को पता है Unacademy is India's largest online learning platform, जहां पर आप तैयारी कर सकते हैं अपने ड्रीम एग्जाम की। और इसके लिए आपको Unacademy की ऐप आज ही इंस्टॉल करनी है। ऐप इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपसे वहां पे पूछा जाता है कि आपका गोल क्या है, आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी करना चाहते हैं वो आप अपना गोल सेलेक्ट कर सकते हैं वहां पर, जैसे GATE ESE है या फिर SSC JE and state AE exam. उसके बाद दोस्तों आपसे वहां पर ऑप्शन पूछा जाएगा कि आप सब्सक्रिप्शन मॉडल पर पढ़ना चाहते हैं या फिर try Unacademy for free. Try Unacademy for free में आपको Unacademy की जो स्पेशल क्लासेस जो फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, जो डेली हमारी स्पेशल क्लासेस चलते हैं जिनके अंदर हम स्पेशल टॉपिक्स प्रैक्टिस सेशंस करते हैं, तो वो आप पढ़ सकते हैं। इसके लिए बस आपको एक इनवाइट कोड पूछेगा और वो इनवाइट कोड आप यूज कर सकते हैं संदीप डबल वन। और अगर आप सब्सक्रिप्शन पर पढ़ना चाहते हैं तो आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है। ड्यूरेशन पूछी जाएगी कि आपको कितने ड्यूरेशन के लिए सब्सक्रिप्शन चाहिए, तो एक साल दो साल जितने समय तक आपको लगता है आप तैयारी करेंगे, एग्जाम्स देंगे, वो ड्यूरेशन सेलेक्ट कर लीजिए आप। उसके बाद नीचे ऐड अ रेफरल कोड का ऑप्शन होगा, उसके अंदर आप संदीप डबल वन यूज कर सकते हैं, जिससे आपको टेन परसेंट इंस्टेंट ऑफ भी मिलेगा और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलता है Unacademy प्लेटफॉर्म पर। उस कैटेगरी में आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास, कोई भी कोर्स के लिए आप एनरोल कर सकते हैं, चाहे वो कैसा भी कोर्स हो, और unlimited number of times, unlimited sessions आप देख सकते हैं उसके अंदर। Pavement Design की दोस्तों बात करेंगे हम, और Pavement Design के अंदर अगर हम देखें क्या-क्या पोर्शंस हम पढ़ चुके हैं या क्या पोर्शन हमें पढ़ना है। अगर ओवरऑल ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग के अंदर अगर हम बात करें तो क्या-क्या चीजें जो है वो हम पढ़ चुके हैं, क्या और पढ़ना है हमें। अगर हम बात करें दोस्तों किसी भी रोड की, अगर आप किसी highway के ऊपर जाते हैं, highway के ऊपर आप जाएंगे, वहां जाके अगर आप खड़े हो जाते हैं तो आपको क्या-क्या चीजें देखने को मिलेगी, इसके क्रॉस सेक्शन के एलिमेंट्स आपको क्या देखने को मिलेंगे, आपको pavement देखने को मिलेगी, आपको pavement का सरफेस सेंटर से उठा हुआ देखने को मिलेगा, यानी कि आप कह देंगे कि यहाँ पे आपको कैम्बर प्रोवाइडेड होगा, वो आप देख सकते हैं। आपको रोड की मार्जिन जो हैं वो आपको देखने को मिलेगी, रोड के साइड में आपको शोल्डर्स देखने को मिलेंगे, बीच में मीडियन देखने को मिलेगी। जब आप टर्न के ऊपर जाएंगे तो आपको कर्व देखने को मिलेगा, एक हॉरिजॉन्टल कर्व। जब आप चढ़ाई पर जा रहे हैं तो ग्रेडियंट देखने को मिलेगा, ढलान पर जा रहे हैं डाउन ग्रेडियंट आपको देखने को मिलेगा। आप वहां पर वैली कर्व, समिट कर्व की बातें करेंगे। आप जब टर्न के ऊपर जा रहे हैं तो रोड का आउटर एज रेज्ड दिखेगा, उठा हुआ दिखेगा आपको। तो ये सारी चीजें आपको देखने को मिली। आप highway पे जा रहे हैं तो आप ये रियलाइज करेंगे कि अगर आप highway पे ओवरटेक कर रहे हैं किसी और व्हीकल को तो आप स्मूथली कर पा रहे हैं, वहां पे आपको एक सेंस ऑफ ये फीलिंग नहीं आ रही कि एकदम से कोई व्हीकल आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, क्योंकि at any instant of time जब भी आप किसी व्हीकल को ओवरटेक कर रहे होंगे तो आपको क्लियरली दिख रहा होगा सामने से आना आने वाला व्हीकल, आप क्लियरली जज कर पाएंगे कि आप उसे ओवरटेक सेफली कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो कोई भी कंफ्यूजन वाली जो स्टेट है वो वहां पर नहीं होगी अगर एक highway अच्छे से डिजाइन किया हुआ है। तो ये सारी बातें दोस्तों हम कर चुके हैं कि इसके अंदर ज्योमेट्रिक डिजाइन के अंदर ये सारी चीजें हम पढ़ते हैं। फिर उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट हमने बात की थी कि अब इस सिर्फ pavement के ऊपर आ जाते हैं कि ये जो pavement है इसके अंदर क्या-क्या मटेरियल यूज होंगे, उनकी क्वालिटी क्या होनी चाहिए और उनके टेस्ट क्या-क्या करते हैं हम highway engineering मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से या pavement के मटेरियल के पॉइंट ऑफ व्यू से। आज जो हम टॉपिक शुरू कर रहे हैं वो टॉपिक क्या कहता है, ये टॉपिक आपका कहता है कि ये जो pavement है जिसके ऊपर व्हीकल चलने वाले हैं इसको डिजाइन कैसे किया जाए, इसको हम किस एस्पेक्ट से देखेंगे कि व्हीकल जो है वो कितना लोड इसके ऊपर लगाएगा, कितना लोड इसके ऊपर लगाएगा, कैसे उस लोड को ये डिस्ट्रीब्यूट करेगा और आईआरसी इसके बारे में क्या-क्या मुख्य बातें हैं जो बताता है, हमें एडवाइस करता है, रिकमेंड करता है, उनके बारे में हम जानेंगे। चलो शुरू करते हैं, let us begin. तो Pavement Design की अगर हम बात करें तो दोस्तों आप सभी को पता है pavement जो है वो क्या है, अलग-अलग टाइप की लेयर्स प्रोवाइड करेंगे अलग-अलग मटेरियल की, जिनका एक पर्टिकुलर फंक्शन होगा। क्या-क्या फंक्शन होगा अभी एक-एक करके देखेंगे हम यहाँ पर। तो उन लेयर्स का पूरा कॉम्बिनेशन है जिसे हम कहते हैं कि ये pavement है आपकी, जिसके ऊपर व्हीकल जो है वो चलने वाले हैं। अब pavement की अच्छी बातों की अगर हम बात करें तो pavement के अंदर क्या-क्या क्वालिटीज होनी चाहिए। Pavement का जो सरफेस है उसका वियर एंड टीयर मिनिमम होना चाहिए, उसमें एब्रेजन मिनिमम होना चाहिए, उसके टॉप से पार्टिकल्स जो हैं वो इतने हटे ना, इजीली ना हटे वहां से। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वो एक sufficient amount of friction provide करना चाहिए। जब व्हीकल चल रहा है, व्हीकल के जो टायर्स हैं उनके साथ फ्रिक्शन प्रोवाइड करे, जिससे कि क्या हो कि आपका व्हीकल आसानी से रुक पाए, ऐसा ना हो कि वो स्लिप करता हुआ जा रहा है, वो रुक पाए इजीली। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो वहां पर आजकल अगर हम ट्रेंड को देखें तो नॉइज भी मिनिमम से मिनिमम होनी चाहिए। अब रोड के ऊपर नॉइज से क्या फर्क पड़ता है, you can just imagine by this situation कि आपका घर जो है वो किसी highway के पास है, तो आपको पता लग जाएगा कि रोड रोड के जस्ट नजदीक वहां पर कितना ज्यादा नॉइज पॉल्यूशन होगा just by the movement of tyres on the pavement. तो वो मिनिमम से मिनिमम हो, जो वो नॉइज क्रिएट करे वो मिनिमम से मिनिमम हो। जब आप pavement के ऊपर ट्रेवल कर रहे हैं, रोड के ऊपर आप ट्रेवल कर रहे हैं, तो आपका स्मूथ और सेफ, ये तो डेफिनेटली हम बोलते ही हैं कि कंफर्ट भी होना चाहिए, सेफ्टी भी होनी चाहिए, ये सारी बातें जो है वहां पर होनी चाहिए। The pavement structure should be able to provide a surface of acceptable riding quality. Riding quality जो है वो अच्छी होनी चाहिए। Adequate skid resistance, skid resistance मतलब व्हीकल जब चल रहा है, अगर वो ब्रेकिंग लगाता है तो वो स्किड को रेजिस्ट करे, फ्रिक्शन प्रोवाइड करे वहां पर। Favourable light reflecting characteristic and low noise pollution. Light reflecting characteristic यानी कि अगर सामने से कोई व्हीकल आ रहा है तो ऐसा ना हो कि वो कोई विजन में ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर रहा है। लाइट रिफ्लेक्टिंग जो भी उसकी प्रॉपर्टीज हैं वो फेवरेबल होनी चाहिए, ड्राइविंग के अंदर कोई भी वो प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। अब हमारा एम क्या है pavement को बनाने का या pavement को डिजाइन करने का मेन एम क्या है? मेन एम ये है कि आपकी ये pavement है, इस pavement के ऊपर व्हीकल जो है वो ट्रेवल करेगा। जब व्हीकल इसके ऊपर चलेगा तो लोड जो लगेगा, अब आप ये मान सकते हैं कि पूरा का पूरा व्हीकल एंटायर उसका एरिया जो है वो तो लोड ट्रांसफर करने वाला है नहीं। जो चार और जितने भी टायर्स हैं वो टायर्स ही क्या करेंगे अल्टीमेटली वहां से, या जो व्हील्स हैं ये व्हील ही लोड ट्रांसफर करने वाले हैं आपकी pavement को, और अल्टीमेटली ये pavement जो है नीचे की सॉइल को, सबग्रेड को, उनको ट्रांसफर कर देगा लोड। तो हमारा एम क्या है कि इस स्ट्रेस को डिस्ट्रीब्यूट कर देना नीचे अर्थ तक, ग्राउंड में उस स्ट्रेस को पहुंचा देना सेफली, इस तरीके से पहुंचा देना कि pavement भी खराब ना हो, नीचे का जो सबग्रेड है या नीचे की जो सॉइल है उसके अंदर भी सेटलमेंट या शीयर फेलियर ना आए। आपको पता है कि नीचे जो है अल्टीमेटली सारा लोड किसके ऊपर जाने वाला है, सॉइल के ऊपर जाने वाला है। और सॉइल दो तरीके से फेल होती है अगर हम बात करें तो, एक तो सेटलमेंट में फेल होती है कि अगर सेटलमेंट ज्यादा आ गया, कोई सॉइल की लेयर जो है उसकी थिकनेस रिड्यूस हो गई, आप इमेजिन कर लीजिए रोड के सरफेस के नीचे जो सॉइल है अगर वो सेटल हो जाएगी तो ये pavement भी नीचे जाएगा, तो पूरा ओवरऑल आपका pavement खराब हो ही गया यहाँ पर। तो सॉइल या तो सेटलमेंट में फेल हो सकती है, सेटल कर जाएगी, या फिर शीयर के अंदर फेल हो सकती है। शीयर में फेल होने का मतलब क्या है कि कोई भी सॉइल स्ट्रेटा है जो उसके अंदर किसी पर्टिकुलर एक प्लेन के अबाउट जो है वो शीयर ऑफ हो जाएगी, तो सॉइल सेटलमेंट और शीयर में फेल होती है। एक हम पढ़ते हैं सॉइल मैकेनिक्स में फाउंडेशन इंजीनियरिंग जब हम शुरू करते हैं तो वहां पे भी बात करते हैं बियरिंग कैपेसिटी की। बियरिंग कैपेसिटी का मतलब होता है सॉइल जो है वो कितना स्ट्रेस सेफली ले पाए, किस तरीके से कि उसके अंदर फेलियर ना आए, चाहे वो सेटलमेंट वाला हो शीयर वाला हो, तो वहां पर बियरिंग कैपेसिटी की बात करते हैं। तो यहां पर Pavement Design में हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि लोड को ट्रांसफर किस प्रकार से किया जाए, इस प्रकार से किया जाए कि वो नीचे की जो सॉइल है वो उसको सेफली बियर कर पाए और वो उसकी सेफ बियरिंग कैपेसिटी को एक्सीड ना करे। जितना वो लोड बियर कर सकता है उससे ज्यादा उसके ऊपर लोड या स्ट्रेस ना आए, इस तरीके से pavement को हम डिजाइन करेंगे। The ultimate aim is to ensure the transmitted stresses due to wheel load, wheel load की वजह से जो स्ट्रेस ट्रांसफर होंगे are sufficiently reduced so that they will not exceed bearing capacity of subgrade. Subgrade की bearing capacity को exceed ना करे। दो प्रकार की pavement होती है हमारे पास, पहली जिसे हम कहते हैं फ्लेक्सिबल और दूसरी कहते हैं हम रिजिड pavement. पहली pavement जो होती है उसे कहते हैं हम फ्लेक्सिबल और दूसरी को कहते हैं हम रिजिड pavement.
अब फ्लेक्सिबल pavement पे आ जाते हैं। फ्लेक्सिबल pavement कौन सी होती है? फ्लेक्सिबल pavement के अंदर जो लोड ट्रांसफर मैकेनिज्म होता है वो लोड ट्रांसफर कैसे होता है, आप ऐसे इमेजिन कर सकते हैं कि इंडिविजुअल एक एक पार्टिकल, एक एक ग्रेन जो है उसके थ्रू लोड ट्रांसफर होगा। जो भी लोड यहां पर आया इस पार्टिकल ने नेक्स्ट को, इसने आगे एंड सो ऑन। तो grain to grain load transfer होता है फ्लेक्सिबल pavement के अंदर। ऊपर से जो भी लोड आया आगे एक एक पार्टिकल, इंडिविजुअल पार्टिकल के थ्रू जो है लोड ट्रांसफर होगा। अब आपको पता है कि अगर एक एक पार्टिकल ट्रांसफर कर रहा है तो जो ऊपर की लेयर है, टॉप की लेयर्स है, यहां पर चांसेस ज्यादा होते हैं, यहां पर चांसेस ज्यादा होते हैं कि जो व्हीकल का व्हील है या जो टायर है वो इमीडिएट कांटेक्ट में है। व्हील और टायर में अंतर सिर्फ इतना है, व्हील हम पूरे को बोल देते हैं और इसके अराउंड जो रबर का हम प्रोवाइड करते हैं वो आपके पास क्या आ जाता है, टायर हो जाएगा यहाँ पर। तो व्हीकल का जो व्हील है या टायर जो है वो सरफेस के कांटेक्ट में आएंगे तो इस पार्टिकल को वो यहां से हटा ना दे या फिर ये पार्टिकल ही सबसे पहले क्रश ना कर जाए। तो इसीलिए जो टॉप की लेयर है उनकी क्वालिटी जो है वो अच्छी होनी चाहिए ताकि जो इमीडिएट स्ट्रेस के कांटेक्ट में आ रहे हैं, इमीडिएटली जो कांटेक्ट में आ रहे हैं स्ट्रेस के साथ, बाद में तो स्ट्रेस क्या होता है लेटरली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, साइडवेज डायरेक्शन में भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा कि लोड जो है अगर मान लीजिए ऐसे आ रहा था, ये व्हील था आपका, इस व्हील से लोड जो है वो ऐसे, जनरली जो एंगल हम यहाँ पर लेते हैं वर्टिकल के साथ वो 45 डिग्री का ले लेते हैं कि 45 डिग्री पर स्ट्रेस ऐसे डिस्ट्रीब्यूट होने लग जाता है। तो जहां यहाँ पर स्ट्रेस जितना था उसके कंपैरिजन में वो एरिया जो है यहाँ पर नीचे नीचे जाते बढ़ता जाता है। तो जो इमीडिएटली यहाँ पर लेयर में कांटेक्ट में है जो पार्टिकल, उनकी क्वालिटी जो है वो अच्छी होनी चाहिए टॉप लेयर वाले की यहाँ पर। अब देखिए, flexible pavement load from top layer is distributed to the bottom layer through grain to grain contact. Hence, we need to use better quality material on the top layer as compared to the bottom layer, since the stresses in the bottom layer will be lower than the top layer. Top layer में जितना स्ट्रेस होगा, क्योंकि एरिया यहां पर कम है, लोड जितना आ रहा है उसको अगर हम एरिया से डिवाइड कर दें, लोड अपॉन एरिया, यहां पर एरिया कम है, जैसे जैसे नीचे जाएंगे एरिया बढ़ता जाएगा, स्ट्रेस जो है वो रिड्यूस हो जाते हैं। इसीलिए ऊपर की लेयर्स के अंदर अच्छी क्वालिटी का मटेरियल जो है वो होना चाहिए। अब बात करते हैं अगर बेंडिंग की या फ्लेक्सर की अगर हम बात करें तो यहां पर बहुत कम फ्लेक्सर या बेंडिंग आपको देखने को मिलेगी। फ्लेक्सर या बेंडिंग, जैसे कि आप बात करते हैं बीम की बात करते हैं, कोई बीम आपके पास होती है या कोई स्लैब होती है तो वो स्लैब इजीली क्या कर जाएगी, इस तरीके से फ्लेक्सर या बेंडिंग शो कर सकती है जब तक उसकी इलास्टिक लिमिट के अंदर अगर हम सारी बातें कर रहे हैं यहाँ पर। तो इस केस में यहाँ पर फ्लेक्सर या बेंडिंग जो है वो बहुत नेग्लिजिबल होती है। हाँ, वो बात अलग है क्योंकि यहां पर हम बिटुमिन का इस्तेमाल करेंगे और बिटुमिन की डक्टिलिटी अच्छी होती है, तो जैसे ही व्हील जो है वो इसके कांटेक्ट में आएगा, अगर यहां पर कोई व्हील आया जैसे ही, तो वो क्या करेगा, इसके अंदर एक डिफॉर्मेशन क्रिएट कर देगा।
और वो डिफॉर्मेशन ऐसी होगी जो वापस रिकवर हो जाएगी, वापस अपने ओरिजिनल शेप में आ जाएगा। तो इसके अंदर डक्टिलिटी अच्छी होती है, बिटुमिन होगा, बिटुमिन को यूज करते ही इसीलिए कि डक्टिलिटी भी अच्छी होगी उसकी, तो जो डिफॉर्मेशन आएंगे कंटिन्यूअसली वो वापस से रिकवर हो जाएंगे यहाँ पर। तो फ्लेक्सिबिलिटी या फिर फ्लेक्सुरल जो है, फ्लेक्सुरल स्ट्रेंथ इतनी इसके अंदर यहाँ पर नहीं है। अब अलग अलग कोट की बात करते हैं यहाँ पर, इसके अंदर जो कोट प्रोवाइड किए जाते हैं फ्लेक्सिबल pavement की अगर हम बात करें तो कौन कौन से कोट प्रोवाइड किए जाते हैं। सबसे नीचे सॉइल होगी या फिर आप जिसे कह देते हैं कि सबसे नीचे सब ग्रेड होगा। सब ग्रेड के ऊपर लेयर प्रोवाइड करते हैं हम सब बेस कोर्स की, and then comes base course. Base course के बाद जो है इसके अंदर एक प्राइम कोट प्रोवाइड कर देते हैं। प्राइम कोट क्या करेगा, प्राइम कोट जो है वो खाली जगह, वॉइड्स जिनके अंदर पानी जा सकता है, जो आगे जाके हमारे pavement को, देखो आपको भी पता है कि नीचे की अगर हम सॉइल की बात करें, सब ग्रेड है आपके पास, तो इसके अंदर अगर पानी चला गया तो सॉइल जो है वो बहुत ज्यादा इमोशनल होती है, सॉइल बहुत ज्यादा इमोशनल होती है और किसके लिए होती है, वाटर के लिए। तो सॉइल जैसे बिहेव करती है, अगर इसके साथ वाटर आ जाता है तो वाटर आने की वजह से क्या हो जाता है, अब इसका बिहेवियर अलग हो जाता है। जैसे हमने सॉइल मैकेनिक्स में भी पढ़ा हुआ है या पढ़ेंगे दोबारा अभी कि सॉइल मैकेनिक्स के अंदर स्ट्रेस लगता है, किसी भी पॉइंट पे स्ट्रेस अगर लगता है तो उसे हम कह देते हैं कि वो टोटल स्ट्रेस लग रहा है उसके ऊपर। लेकिन अगर वहां पर पानी आ जाता है तो उसके कारण का लग जाता है pore water pressure. Pore water pressure लगने के कारण अब हम बोल देते हैं कि इफेक्टिव स्ट्रेस जो लगता है वो कितना total minus pore water pressure लग जाता है। तो ये पोर वाटर प्रेशर आएगा, पोर वाटर प्रेशर भी हाइड्रोस्टैटिक और excess pore water pressure, sudden load आएगा। अब जैसे व्हीकल्स के केस में तो हम बात करेंगे यहाँ पर, तो जो भी व्हीकल एकदम से निकलेगा वो सडन लोड लगाते हुए निकलेगा, तो पानी के कारण बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आने लग जाती हैं, उस सॉइल की प्रॉपर्टीज चेंज हो जाएंगे वहां पर। अगर नीचे क्ले के कोई मिनरल्स प्रेजेंट हुए तो वो क्या कर देंगे, स्वेलिंग प्रॉपर्टीज क्रिएट कर देंगे, फिर से वो हमारी pavement को खराब करेंगे करेंगे। तो इसीलिए हम चाहेंगे कि यहां पर किसी भी प्रकार से पानी अंदर एंटर ना कर पाए, तो जो भी वॉइड्स हैं उनको हम चोक कर देते हैं, ब्लॉक कर देते हैं। किसकी मदद से कर देते हैं, प्राइम कोट की मदद से। और प्राइम कोट इसके वॉइड्स में नीचे पेनिट्रेट कर जाएगा, अंदर इसके वॉइड्स में चला जाएगा खाली जगह में, और वो इन्हें प्लग कर देगा, ब्लॉक कर देगा। फिर उसके बाद टैक कोट प्रोवाइड कर देते हैं यहाँ पर। टैक कोट जनरली हम कोई भी दो लेयर के बीच में बॉन्डिंग प्रोवाइड करने के लिए यूज करते हैं। ये बिटुमिन का इमल्शन होता है या बिटुमिन का एक्वस मीडियम होता है, पानी के साथ हम यहाँ पर इमल्सीफायर, बिटुमिन और वाटर जो है ये यूज करते हैं टैक कोट के अंदर। फिर आता है उसके ऊपर सरफेस कोट, और सरफेस कोट के ऊपर सील कोट आ जाता है आपका टॉप। सील कोट जो है टॉप सरफेस से ऊपर से पानी को नहीं एंटर करने देता है, परमिएबिलिटी को रिड्यूस कर देता है, तो इम्परमिएबल होता है ये। यहां पर, यहां से पानी अंदर ही ना एंटर कर पाए, कुछ मॉइस्चर या कुछ क्वांटिटी में जो भी है अगर साइड वाइज डायरेक्शन में से कहीं पे भी आ भी गया तो उसको ये जो आपने यहाँ पे प्राइम कोट प्रोवाइड कर रखा है या फिर इसका अच्छा कॉम्पैक्शन करा रखा है, वॉइड को ऑलरेडी वहां पे आपने रिड्यूस करा रखा है, तो वो इतना नुकसान नहीं पहुंचाएगा। Seal coat for impermeability and better skid resistance. Tack coat की बात करें तो ये for bonding between two layers के लिए यूज करते हैं। प्राइम कोट ऑब्जेक्टिव में पूछा गया है लास्ट ईयर, तो प्राइम कोट जो है वो किसके लिए प्रोवाइड करते हैं? प्राइम कोट का इस्तेमाल करते हैं हम, प्राइम कोट का इस्तेमाल किया जाता है for plugging the voids, for plugging the voids. Next आता है दोस्तों हमारे पास the pavement layer thickness is designed in such a way that the stresses in each layer does not exceed its maximum permissible value. Stresses जो हैं वो अपनी मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू को एक्सीड ना करें। किसी भी पर्टिकुलर लेयर पे अगर हम बात करेंगे तो जितना स्ट्रेस वो ले सकती है उसके अकॉर्डिंग pavement को डिजाइन करेंगे। आपको भी पता है टॉप सरफेस से लोड जैसे जैसे इधर जाएगा वो क्या होता जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट होता जाएगा, लेटरली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, स्ट्रेस रिड्यूस होते जाते हैं जैसे टॉप सरफेस से नीचे की तरफ हम आते हैं। अब क्या ये सारी वैल्यूज याद रखनी है? Surface binder, base course, sub base course, sub grade, ये कितने एम एम, ये कितने एम एम, ये कितने एम एम, इतना पॉसिबल तो नहीं है। इनको पढ़ लेना है, कभी कोई कहीं क्वेश्चन दिख जाए तब रेफर कर लीजिएगा, क्योंकि कुछ डेटा ऐसा होता है जो हमें देखना जरूर होता है लेकिन एग्जाम में बहुत रेयरली पूछता है। लेकिन आईआरसी की कोई इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन होती है वो तो जाहिर सी बात है कि पूरी प्रोबेबिलिटी होती है उनके आने की। जब भी हम पढ़ते हैं तो पढ़ते वक्त हमें याद ये चीज़ रखनी होती है कि स्टार्टिंग में कोशिश ना करें परफेक्शन लाने की, क्योंकि हम कोई सब्जेक्ट शुरू किया, शुरू के दो पेज चार पेज तो बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं, एकदम एक एक वर्ड याद कर देते हैं, लेकिन हमारी इतनी कैपेसिटी नहीं होती कि हमारा माइंड जो है वो कंसंट्रेटेड होके हर एक चीज़ वैसे ही पढ़ पाए। तो हमारा कंसंट्रेशन टाइम जो है वो लिमिटेड होता है। हमारा इंटरेस्ट बना रहे तो हम घंटों घंटों पढ़ सकते हैं, इंटरेस्ट लूज हो गया तो सिंपल सी चीज़ भी हम एक घंटे से ज़्यादा नहीं पढ़ पाएंगे। इसीलिए अपना माइंड का जो कंसंट्रेशन वाला टाइम होता है उसको यूटिलाइज किया करें। आप स्टार्टिंग में जैसे ही पढ़ना शुरू करते हैं, क्लास में आप बेसिक्स सारे देख चुके होते हो, आपको पता है क्या चीज़ इंपॉर्टेंट बताई गई, क्या चीज़ ऐसे ही बस एक बार देख लीजिए, जब ज़रूरत पड़े तब रेफर कर लीजिए, ऐसे वाली चीज़ें। तो जब आप खुद पढ़ना शुरू करें तो फटाफट उन्हीं पॉइंट्स के ऊपर जाएं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उनको अच्छे से पढ़ लीजिए। जब उनको अच्छे से पढ़ेंगे, उस कंसंट्रेशन वाले टाइम में पढ़ेंगे ना, तो आपके दिमाग में अपने आप आएगा कि ये ऐसा क्यों हो रहा था, आप अपने आप सोचने लग जाएंगे। तो बाकी जो भी फिलर मटेरियल होता है उसको एक बार रीड कर लेंगे, जो भी थ्योरी हम साथ में लिखते हैं, जो भी सपोर्टिंग डेटा होता है तो वो हम देख लेंगे, और इंपॉर्टेंट वाला जो है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस रहना चाहिए। फ्लेक्सिबल pavement की बात कर रहे हैं। फ्लेक्सिबल pavement के अंदर हमने कहा कि स्ट्रेसेस जो है किसी भी हालत में किसी भी लेयर के ऊपर, ये जो अलग अलग लेयर्स प्रोवाइड कर रहे हैं उनकी मैक्सिमम परमिसिबल स्ट्रेस की वैल्यू से एक्सीड ना करें।
अब क्या-क्या फंक्शन है लेयर के, सील कोट ऑलरेडी बात कर चुके हैं, वैसे एक बार और इसके बारे में जान लेते हैं कि किनके क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब भी रिवाइज करेंगे तो ऐसे पॉइंट्स के ऊपर ज्यादा फोकस करेंगे। जो भी आपके पास, जो भी आप पीडीएफ्स के अंदर पढ़ते हैं या जो आपके पास कंबाइंड पीडीएफ्स हैं उनके अंदर भी अगर आप देखेंगे तो जो जो हाईलाइटेड पॉइंट्स होते हैं, कोई भी चैप्टर के स्टार्टिंग में जो बातें लिखी होती हैं उन पे ज़रूर ध्यान दिया करें, उनसे बहुत क्वेश्चंस बनते हैं और डायरेक्ट बनते हैं as it is. Seal coat का क्या काम क्या है, टॉप सरफेस के ऊपर जो है वो परमिएबिलिटी को खत्म कर दे, इम्परमिएबल सरफेस बना दे, पानी ऊपर से एंटर ना कर, करके आने पाए। स्किड रेजिस्टेंस प्रोवाइड करे, क्योंकि व्हीकल जो है वो इसके ऊपर चल रहा है, टॉप के ऊपर चल रहा है। टॉप के ऊपर जब चल रहा है तो यही प्रोवाइड करेगा फ्रिक्शन को, यही प्रोवाइड करेगा कि व्हीकल रुक जाए सेफली। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों टैक कोट की। नेक्स्ट आपके पास आता है टैक कोट। टैक कोट के अंदर एसफाल्ट या फिर आप ऐसे कह लीजिए बिटुमिन होगा, बिटुमिन के अंदर एग्रीगेट्स हो गए तो आप एसफॉल्ट बोल देते हैं उसे। एम इमल्सिफायर होंगे, वाटर होगा उसके अंदर। यहाँ पर ये बॉन्डिंग प्रोवाइड करेगा दो लेयर के बीच में, जैसे अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया। प्राइम कोट की अगर हम बात करें तो प्राइम कोट के अंदर बहुत कम विस्कोसिटी का, यानी कि कट बैक्स जिनकी हमने बात की थी कि कट बैक का इस्तेमाल करते हैं, जो आपके पास सॉल्वेंट्स होते हैं जिनसे बिटुमिन की विस्कोसिटी रिड्यूस हो जाए, वो एग्रीगेट्स के अराउंड अच्छे से पहुँच जाए। यहाँ पे हम प्राइम कोट के अंदर क्या कर रहे हैं, लो विस्कोसिटी का बिटुमिन इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि यहाँ पर वॉइड्स में पहुँच के उनको ब्लॉक कर दे। तो prime coat penetrates into the layer below the, plugs the voids and forms water tight surface. Water tight surface बना देता है और ये ऑब्जेक्टिव में रिसेंट ईयर्स में पूछा गया है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों, उससे ऊपर का सरफेस आ जाता है जो सरफेस कोर्स की। Surface course is a layer directly in contact with traffic loads. यहां से ट्रैफिक लोड डायरेक्ट इसके ऊपर आ रहा है। इसके ऊपर एक सील कोट की लेयर दे रखी है हमने यहां पर, जो कि स्किड रेजिस्टेंस और परमिएबिलिटी को रिड्यूस कर देती है, स्किड रेजिस्टेंस बढ़ा देती है, परमिएबिलिटी को खत्म कर देती है। तो ये सरफेस कोर्स जो है व्हीकल के जस्ट डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में, अ, कॉन्टेक्ट में आ रहा है। ये डेंस ग्रेडेड एस्फाल्टिक कंक्रीट से बना होता है, डेंस ग्रेडेड एस्फाल्टिक कंक्रीट। चलिए आगे बात करें इसकी, तो इसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है। फ्रिक्शन प्रोवाइड करना, स्मूथनेस प्रोवाइड करना, यहाँ पर टॉप सरफेस जो है वो नॉइजलेस हो वहाँ पर, या नॉइज कम से कम हो, मिनिमाइज्ड हो यहाँ पर, वाटर की एंट्री इसके ऊपर से ना हो। It must be tough to resist the distortion under the traffic and provide a smooth and skid resistant Riding surface, कहने का अर्थ यही है कि जो टॉप सरफेस है वहीं पर सबसे ज़्यादा स्ट्रेस आ रहे हैं। तो जैसे ही ऊपर से लोड आया, अब लोड सडन लोड ही आएगा, यहाँ पर इंपैक्ट लोड ही आएगा। जब व्हीकल मूव कर रहा है स्पीड में तो वो किसी पर्टिकुलर एक पॉइंट पे आप देखेंगे तो आप ऐसे इमेजिन कर लीजिए वो बस ऐसे इंपैक्ट लगा के चला गया, तो सडन लोड होगा, एकदम से लोड आ रहा है, तो उस इंपैक्ट को वो बियर कर पाए, ऐसा हमारी ये सरफेस कोर्स होना चाहिए। वाटरप्रूफ होना चाहिए जिससे कि आगे की लेयर्स प्रोटेक्ट की जा सके, पानी नीचे ना आए यहाँ पर। फिर उसके बाद बाइंडर कोर्स आ जाता है दोस्तों। यहाँ पर बाइंडर कोर्स की अगर हम बात करें तो बाइंडर कोर्स जो है वो लोड को डिस्ट्रीब्यूट करने का काम करना है। बाइंडर कोर्स आगे फर्दर लोड को डिस्ट्रीब्यूट करेगा इन लेयर्स के ऊपर। This layer provides the bulk of asphalt concrete structure. जो ऊपर का आपने एस्फाल्टिक कंक्रीट प्रोवाइड किया, इसका बल्क, या फिर आप कह लीजिए कि यहाँ पर ऊपर की लेयर की थिकनेस थोड़ी सी कम है, इसकी मेजर क्वांटिटी जो फिलर मटेरियल आप कह लीजिए एक तरीके से भर दिया, तो ये 25 से 50 था, उसके बाद 50 से 100, इसका फिलिंग का काम आप ये कह लीजिए, इसके बल्क का काम आप ये कह लीजिए। जैसे मोर्टार हम बनाते हैं तो मोर्टार में सीमेंट होती है और सैंड होती है, तो हम कहते हैं सैंड को प्रोवाइड किया बल्क प्रोवाइड करने के लिए, कि मेजर क्वांटिटी वॉल्यूम प्रोवाइड करने के लिए, और सीमेंट की स्ट्रेंथ को, सीमेंट की स्ट्रेंथ जो है उससे हम मोर्टार की स्ट्रेंथ को एडजस्ट कर देते हैं सैंड यूज करके। सैंड की क्वांटिटी ज्यादा कर दो तो आपके पास मोर्टार की स्ट्रेंथ कम। तो ऐसे हमने ये बातें पढ़ी हुई है वहां पर। इसी तरीके से यहाँ पे बस बल्क शब्द का प्रयोग कर रहे हैं कि दिस लेयर प्रोवाइड्स बल्क जो है एस्फाल्टिक कंक्रीट का बल्क प्रोवाइड करता है ये, ये वाली लेयर। आजकल ये शब्द भी बहुत चलन में है अगर आप न्यूज देखते हैं तो। नेक्स्ट आता है आपके पास purpose is to distribute load to the base course. Base course को लोड डिस्ट्रीब्यूट कर पाए, जो टॉप के सरफेस कोर्स थी उसका ये बल्क है, वो इसको आगे डिस्ट्रीब्यूट कर पाए, लोड को बेस कोर्स को यहां पर दे दे। बेस कोर्स की बात करेंगे तो इससे नीचे वाली लेयर बेस कोर्स आ जाती है हमारे पास यहां पर, और ये फर्दर अब यहां से जो लोड आ रहा था, ऐसे मान लीजिए कि ये आपका ये व्हील था। देखो व्हील और टायर शब्द कब कब यूज करेंगे। टायर तो आप ये कह लीजिए व्हील के अराउंड है, व्हील शब्द का यूज इसलिए कर रहे हैं ताकि लोड की बात करें हम, जहां पर लोड जो है उसकी बात करेंगे व्हील वर्ड यूज कर लेंगे। जहां पे हम बात करते हैं फ्रिक्शन की, तो फ्रिक्शन के लिए तो टायर का सरफेस कांटेक्ट में आता है रोड के साथ, तो वहां पे टायर शब्द यूज कर लेंगे। हालांकि इसमें इतना कोई बड़ी इंजीनियरिंग नहीं है। तो व्हील जो है वो यहां से आया, लोड यहां पर ट्रांसफर हुआ और ऐसे आगे वो ट्रांसफर होता जाएगा, तो लेयर बाय लेयर फर्दर आगे इनको ये ट्रांसफर कर रही हैं। Base course is the layer material immediately beneath the surface binder course and it provides additional load distribution and contributes to the subsurface drainage. नीचे सरफेस के नीचे नीचे का जो ड्रेनेज है वो इसके थ्रू पॉसिबल हो सकता है अगर यहाँ पर क्वांटिटी ऑफ मॉइस्चर हो तो। It may be composed of crushed stone, crushed slag and other untreated और स्टेबलाइज्ड मटेरियल। क्रश्ड स्टोन या फिर जो हमारे पास फर्नेसेस से स्लैग होती है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
फिर उसके नीचे वाली लेयर पे आ जाते हैं सब बेस, ये फर्दर फिर से आगे इन सब लेयर्स को सपोर्ट कर रही हैं, इनका लोड आगे डिस्ट्रीब्यूट कर रही हैं। तो ये जो आपकी सब बेस कोर्स हैं इन सबको सपोर्ट कर रही हैं, या ये कह लीजिए कि इनको एक स्ट्रक्चरल सपोर्ट प्रोवाइड कर रही है। It improves drainage and reduce intrusion of fines from the subgrade in the pavement structure. अब होता क्या है कि कई बार, जैसे कि मड पंपिंग का एग्जांपल हम पढ़ेंगे अभी थोड़ी देर के अंदर। मड पंपिंग में क्या होता है कि जो आपकी pavement की लेयर है उसके नीचे जो मड होता है, अगर मॉइस्चर प्रेजेंट है वहां पर पानी चला जाता है अगर वहां पर, तो जब लोड आता है, लोड आने के कारण जो भी क्रैक्स होते हैं उनके थ्रू मड ऊपर आ जाएगा वहां पर। इसी तरीके से यहाँ पर जो फाइनर पार्टिकल्स होंगे, जो फाइनर पार्टिकल्स हो मॉइस्चर के साथ, पानी के साथ, ऊपर से जो लोड आ रहा है उसके कारण, उस स्ट्रेस के कारण वो ऊपर की लेयर्स में ना आ जाए, वो जो छोटे पार्टिकल्स हैं वो ऊपर ना आए, इसके लिए यहाँ पर ये सब बेस कोर्स आपका काम करेगा। So sub base course is layer of material beneath the base course and primary function are to provide structural support, improve drainage, drainage को improve करे वो, reduce the intrusion of fines from the subgrade in the pavement surface. तो नीचे से यहां पर फाइन्स, छोटे पार्टिकल, क्ले साइज के पार्टिकल, वो ऊपर ना आए इसके अंदर। The base course is open graded and then the sub base course with more fines can serve as filler between subgrade and the base course. Subgrade की बात करें, सबसे नीचे आ जाते हैं, तो यहाँ पर ये सॉइल की लेयर होती है जिससे फाइनली सारा स्ट्रेस जो है ऊपर से आ रहा है वो बियर करना होता है। It is essential that at no time soil subgrade is overstressed. It should be compacted to the desirable density near the optimum moisture content. अब यहाँ पर बात आ जाती है फिर से सॉइल मैकेनिक्स की। सॉइल मैकेनिक्स में दोस्तों हम पढ़ते होते हैं, क्या पढ़ते होते हैं कि सॉइल मैकेनिक्स में प्रॉक्टर के टेस्ट आते हैं। ठीक है, अभी ज़्यादा लोड नहीं लेना है, क्या प्रॉक्टर के टेस्ट, किसने क्या कर दिया हमें क्या पता। उसमें हम बोलते हैं कि कॉम्पैक्शन करेंगे किसी सॉइल जो है उसका हम क्या करते हैं, सॉइल को अगर पहले उसका वॉल्यूम कुछ ऐसा था और उसके अंदर कुछ अमाउंट ऑफ वाटर और बाकी एयर थी, तो हम इसके ऊपर लोड लगा के कॉम्पैक्ट करते हैं इसको, और उससे क्या होगा, इसका वॉल्यूम रिड्यूस हो जाता है सॉइल का ओवरऑल। वॉल्यूम रिडक्शन किसके कारण हुआ कि यहाँ से एयर जो थी वो बाहर निकल जाती है, कॉम्पैक्शन हो जाता है। फिर प्रॉक्टर ने कुछ टेस्ट किया और प्रॉक्टर ने यह पाया कि सॉइल जो है उसके अंदर अगर हम कुछ कुछ मॉइस्चर ऐड करते जाएं, अगर हम सॉइल के अंदर कुछ वाटर कंटेंट ऐड कर रहे हैं, मॉइस्चर ऐड कर रहे हैं, तब उसकी ड्राई डेंसिटी ऑब्जर्व करते हैं। सॉइल का कॉम्पैक्शन कितना हुआ, कितनी कॉम्पैक्टेड है, इसको क्वांटिटी के हिसाब से अगर हम बात करें या क्वांटिटेटिवली हम इसको देखते हैं ड्राई डेंसिटी की टर्म्स में कि उस सॉइल की ड्राई डेंसिटी कितनी है। तो जैसे जैसे मॉइस्चर कंटेंट हम बढ़ाते हैं वैसे वैसे उसकी ड्राई डेंसिटी बढ़ती जाती है। मतलब आपने देखा होगा जब हम कॉम्पैक्शन करते हैं, आप रूटीन में भी देखिएगा अपने आसपास जहां पर भी कोई कंस्ट्रक्शन होने वाला हो, वहां पर जब कॉम्पैक्शन किया जाता है तो वहां पर सॉइल के अंदर कुछ मॉइस्चर ऐड कर देंगे अगर हम, तो कुछ मॉइस्चर ऐड करने से ये देखा जाता है कि कॉम्पैक्शन और बेहतर होता है। पार्टिकल्स जो हैं पहले बहुत वो स्टिफ होते हैं, जैसे ही थोड़ा सा मॉइस्चर मिलेगा तो वो ल्यूब्रिकेशन का इफेक्ट प्रोवाइड करते हैं, ये पार्टिकल्स रीअरेंज होंगे और ऊपर से हम इसके ऊपर स्ट्रेस तो लगा ही रहे हैं, तो ये एक डेंस पैकिंग में चले जाएंगे यहाँ पर। तो एक मैक्सिमम वाटर कंटेंट आ जाता है जिसके ऊपर आपको ड्राई डेंसिटी मैक्सिमम मिलती है। एक ऐसा वाटर कंटेंट आ जाता है जिसके ऊपर आपको ड्राई डेंसिटी मैक्सिमम मिल जाती है, और फिर वापस से और ज्यादा पानी ऐड करेंगे तो वो पानी वॉल्यूम को इंक्रीज कर देता है। आपको पता है कि gamma is equal to weight upon volume, तो जैसे जैसे आप वाटर और ज्यादा ऐड कर रहे हो तो वो वॉल्यूम को ज्यादा इंक्रीज करना शुरू कर देता है, इसीलिए ड्राई डेंसिटी फर्दर रिड्यूस होनी शुरू हो जाती है। लेकिन अब कंक्लूजन वाली बात यह है कि जैसे जैसे वाटर ऐड करते हैं आप पानी के अंदर, सॉइल के अंदर, कॉम्पैक्शन भी कर रहे हैं साथ में, तो एक ऐसा वाटर कंटेंट आता है जिस पर आपको मैक्सिमम डेंसिटी मिल जाती है, मैक्सिमम ड्राई डेंसिटी मिल जाती है, उसे कहते हैं ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट। तो जब भी हम कॉम्पैक्शन करते हैं तो कॉम्पैक्शन करेंगे तो कोशिश करेंगे कि ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट के पास में हम कॉम्पैक्शन करें। ऐसे स्ट्रक्चर जिनमें आपको परमिएबिलिटी कम से कम चाहिए तो उनको ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट से थोड़ा सा ज्यादा, क्योंकि परमिएबिलिटी इसके जस्ट थोड़ा सा राइट में आके मिनिमम होती है, तो ऐसे हम कॉम्पैक्ट करते हैं। अब वापस highway पे आ जाते हैं। तो सब ग्रेड है, नीचे की जो सॉइल है उसकी रिक्वायरमेंट क्या है कि वो ओवर स्ट्रेस्ड ना हो, जितना वो लोड बियर कर सकती है उससे ज्यादा उस पर लोड ना आए, पहली बात। दूसरी बात हम कह रहे हैं कि उस सॉइल को कॉम्पैक्ट करेंगे, आप कहां तक कॉम्पैक्ट करेंगे, ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट तक। तो यहां से क्वेश्चन पूछ लेता है आपसे। अब तक की अगर हम बात करें जो हमने पढ़ा उसमें से क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं। सबसे पहले फ्लेक्सिबल pavement के अंदर जो लोड ट्रांसफर होता है ग्रेन टू ग्रेन पार्टिकल्स के थ्रू होता है। फिर उसके बाद क्वेश्चन नेक्स्ट जो पूछ सकता है वो सील कोट का काम क्या है। जो टॉप लेयर है उसका काम यह है कि वो वाटर प्रूफ सरफेस प्रोवाइड करेगा, स्किड प्रोवाइड करेगा, वहां पर स्किड रेजिस्टेंस या फ्रिक्शन प्रोवाइड करेगा यहां पर। उसके बाद टैग कोट का काम क्या है, बॉन्डिंग प्रोवाइड करना। इतनी चीजें याद रखनी है, इतना ही शॉर्ट नोट्स में लिखना है। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो प्राइम कोट, प्राइम कोट का काम क्या है, ये इतनी सी रेड कलर में लाइन जो लिखी हुई है ये याद रखना है, वॉइड्स को चोक कर देना, ब्लॉक कर देना, प्लग कर देना। तो प्राइम कोट का काम ये है आपके पास। फिर उसके बाद सरफेस कोट, सरफेस कोट से इतना कुछ है सच जो है आपको भी पता है, ऊपर ऊपर का सरफेस है तो क्या क्या इसकी अच्छी बातें होनी चाहिए वो पता है, तो एज सच कुछ याद करने वाला अलग से इसके अंदर नहीं है। फिर उसके बाद बाइंडर कोर्स आ जाता है, बेस कोर्स, इनसे भी एज सच कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो नहीं बनेंगे, जेनरिक सी बातें हैं जो साधारण बातें हर कोई बता सकता है कि हाँ क्या क्या बातें होंगी, या फिर नीचे सब बेस है ऊपर से इस पर लोड ट्रांसफर करेगा इससे आएगा, तो पता ही है हमें ये।
सब ग्रेड की बात करें तो सब ग्रेड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सक-, पूछ सकता है कि सॉइल के सब ग्रेड को अगर कॉम्पैक्ट किया जाएगा तो कहाँ तक कॉम्पैक्ट करते हैं, तो ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट तक करते हैं। चार आपको ऑप्शन दे देगा कि सॉइल सैचुरेट हो जाएगी वहां तक कॉम्पैक्ट करते हैं, सॉइल को ड्राई करके कॉम्पैक्ट करते हैं, या फिर ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट पे करते हैं, एक कोई और ऑप्शन दे देगा। तो सब ग्रेड को ऑप्टिमम मॉइस्चर कंटेंट तक हम कॉम्पैक्ट करते हैं। अब फ्लेक्सिबल pavement जो है वो फेल किस कारण से होती हैं, कैसे कैसे वो फेल हो सकती हैं। तो फ्लेक्सिबल, अ, जो आपकी pavement होती हैं या जो बिटुमिन वाली pavement होती हैं, ये पहला कारण इनका होता है फटीग क्रैकिंग, या फिर आप रोड के सरफेस के ऊपर आप देखेंगे तो इंटरकनेक्टेड क्रैक्स आपको देखने को मिलते हैं। इंटरकनेक्टेड क्रैक्स जो हैं ऐसे कुछ टॉप के सरफेस के ऊपर ये आते हैं। क्लियर। अब ये किस कारण से होती है? जब pavement के नीचे, pavement के नीचे टेंसाइल स्ट्रेस आ जाता है, खिंचाव ज्यादा आ जाता है pavement के सरफेस के नीचे, वहां पर अगर टेंसाइल स्ट्रेन ज्यादा आ जाएगा तो उसके कारण क्या हो जाएगा, ये क्रैक्स डेवलप होने शुरू हो जाएंगे। तो फटीग क्रैकिंग जो है वो किस कारण से होती है? pavement के सरफेस के नीचे हॉरिजॉन्टल वाले, हॉरिजॉन्टल टेंसाइल स्ट्रेन नीचे से अगर वो खिंच रहा है तो ऐसे केस में यहां पर क्या हो जाता है, फटीग क्रैकिंग हो जाती है। कोई बात नहीं दोस्त, आप देश का भविष्य हैं, आपके यहाँ अभी डायरेक्ट गड्ढे बनते हैं तो कोई बात नहीं, आप देश का भविष्य हैं, आप ऐसी पेवमेंट्स का, ऐसे रोड्स, ऐसे हाईवेज का निर्माण करेंगे जो आपके बच्चे और उनके बच्चे और उनके बच्चे उन तक, वहां तक एज इट इज मेंटेन्ड रहेंगे। लेयर में क्या क्या होता है आपको बताया तो सही, अभी स्टार्टिंग में लेयर बाय लेयर हमने बात की थी। फेलियर ऑफ फ्लेक्सिबल pavement, पहला क्रैकिंग आ जाती है, फटीग क्रैकिंग जिसे हम बोल देते हैं। और ये किस कारण से होता है? ये कारण होता है इसका कि pavement के सरफेस के नीचे टेंशन वाले टेंसाइल स्ट्रेसेस जब डेवलप हो जाएंगे या फिर टेंसाइल स्ट्रेन आ जाएगा, वो नीचे से खिंच जाएंगे, तो उसके कारण यहाँ पर क्रैकिंग आनी शुरू हो जाएगी। नेक्स्ट होता है रटिंग। रटिंग की अगर हम बात करें तो रटिंग के अंदर जब किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर बहुत ज्यादा स्ट्रेस आ रहा है या टेम्परेचर भी वहां पर ज्यादा है, बिटुमिन थोड़ा सॉफ्ट कंडीशन में था और कंटिन्यूअसली उस पॉइंट के ऊपर जो है वहां पर स्ट्रेस लगता ही जा रहा है, तो वो क्या हो जाएगा, वो pavement नीचे बैठ जाएगा यहाँ पर या रटिंग हो जाएगी उसके अंदर। तो rutting occurs only on flexible pavement as indicated by permanent deformation और rut depth along the wheel paths.
आपने ये देखा होगा जो भी टोल प्लाजा होते हैं जहां पे भी व्हीकल्स जो हैं या फिर जो ट्रक हैं काफी टाइम तक रुक जाते हैं। आपको भी पता है कि कैसी सिचुएशन रहती है highway के ऊपर, कितना ट्रैफिक लग जाता है तो वेट करते रहते हैं व्हीकल। तो उन कंटिन्यूअस पाथ के ऊपर जब हैवी लोड जो है वो लगता चला जाता है तो उससे वहां पर क्या हो जाती है, वो pavement के अंदर क्या बन जाता है, गड्ढे से बन जाते हैं, कंटिन्यूअस चैनल सा बन जाता है। तो इसे हम क्या बोल देते हैं, रटिंग बोल देते हैं। ये सरफेस के ऊपर डिप्रेशन आ जाता है, ऐसे आपने अक्सर देखे होंगे। ठीक है, परमानेंट डिफॉर्मेशन होगा। आपको भी पता है कि जो फ्लेक्सिबल pavement है उसके अंदर स्मॉल अमाउंट में डिफॉर्मेशन आते ही रहते हैं। जैसे व्हीकल मूव करते रहेंगे तो वो हल्के फुल्के डिफॉर्मेशन चलते रहते हैं जो वापस रिकवर हो जाते हैं जैसे व्हीकल निकला, क्योंकि बिटुमिन यूज कर रहे हैं वहां पर फ्लेक्सिबल pavement है, वापस से वो रिकवर भी कर लेते हैं, डक्टिलिटी अच्छी होती है उसकी। रटिंग के अंदर परमानेंट डिफॉर्मेशन आ जाएगा, परमानेंटली ये चैनल से बन गए ऐसे, ये चैनल नहीं बोलेंगे इसको, बस समझने के लिए मैं शब्द का यूज कर रहा हूं यहाँ पर। रट्स बोलते हैं highway की टर्म में अगर हम बात करें तो रटिंग हो जाती है यहाँ पर। फिर आते हैं next thermal cracking. Thermal cracking के अंदर टेम्परेचर के कारण, थर्मल इफेक्ट्स के कारण यहाँ पर क्रैक्स जो हैं वो डेवलप हो जाते हैं और ये रोड के सरफेस के परपेंडिकुलर आते हैं यहाँ पर, या फिर आप ऐसे कह लीजिए कि लाइन के परपेंडिकुलर चलते हैं ऐसे, तो ये आपके होती है थर्मल क्रैकिंग। नेक्स्ट देखें तो फ्लेक्सिबल pavement के अंदर आईआरसी कहता क्या है। आईआरसी कहता है कि फटीग क्रैकिंग और रटिंग जो आते हैं वो किस कारण से आते हैं कि नीचे की जो सब ग्रेड है उसके कारण आते हैं, उस पर वर्क किया जाए अगर। तो फटीग क्रैकिंग को अगर हम चाहते हैं कि वो ना आए तो pavement के बॉटम सरफेस पे जो टेंसाइल स्ट्रेसेस आ रहे थे या टेंसाइल स्ट्रेन आ रहा था वो ना आए। रटिंग को कंट्रोल करने के लिए हम क्या कह सकते हैं कि we limit the axial compressive strain at the top of subgrade, कि उस pavement को इस प्रकार से ही हम डिजाइन कर दें, उसकी थिकनेस ज्यादा प्रोवाइड कर दो कि एक्सियल डायरेक्शन में जो भी व्हील के लोड आ रहे थे नीचे का सरफेस जो है उसको अच्छे से बियर कर ले, तो ये यहाँ पर रटिंग फॉर्मेशन नहीं होगी। Axial compressive strain at the top of subgrade उसको मिनिमाइज कर दिया जाए। आईआरसी कहता है कि ये दोनों क्रैकिंग किसके कारण आई कि सब ग्रेड नीचे की सॉइल थी उसके कारण आती हैं ये, तो उसके ऊपर जो है लोड डिस्ट्रीब्यूशन हम प्रॉपरली पहुंचा दें तो ऐसा नहीं होगा। तो ये ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट है कि आईआरसी रिकमेंड करता है फटीग क्रैकिंग एंड रटिंग किसकी वजह से होती है, सब ग्रेड डिफॉर्मेशन की वजह से होती है। ये एक पॉइंट आप याद रख लीजिएगा। नेक्स्ट, आगे बढ़ते हैं, बात आती है रिजिड pavement क्या होता है। रिजिड pavement की अगर हम बात करें तो रिजिड pavement के अंदर किसके हिसाब से हम इनको क्लासीफाई कर रहे हैं कि ये रिजिड pavement है या फिर ये फ्लेक्सिबल pavement है, हम बेस के हिसाब से कर रहे हैं इनको कि जो आपका बेस है ये किस चीज से बना है यहाँ पर। तो इसके अंदर सीमेंट कंक्रीट का इस्तेमाल हम कर रहे हैं। रिजिड pavement के अंदर जो भी लोड ट्रांसफर होगा, लोड ट्रांसफर होता है स्लैब एक्शन के थ्रू या फिर बेंडिंग के थ्रू, फ्लेक्सर के एक्शन के थ्रू। पिछले केस में हमने पहले ही बोला कि वहां पर फ्लेक्सर या बेंडिंग नेग्लिजिबल है, बहुत कम है वहां पर, बेंडिंग का कोई केस ऐसा नहीं बन रहा है वहां पर। लेकिन इस केस में पूरे के पूरे आप जो pavement की बात कर रहे हैं यहाँ पर फ्लेक्सर एक्शन, स्लैब के एक्शन के थ्रू, जैसे एक स्लैब होती है वो लोड को कैसे ट्रांसफर करेगी उस प्रकार से यहाँ पे हम बात करते हैं। तो फ्लेक्सरल एक्शन से लोड ट्रांसफर होता है, या फिर यूं कह लीजिए कि in rigid pavement load is distributed by slab action and the pavement behaves like an elastic plate resting on a viscous medium. जो pavement है वो कैसे बिहेव करेगी कि एक इलास्टिक प्लेट है जो डिफॉर्म हुई, जैसे अगर मान लीजिए ये आपके ऐसे पहले ओरिजिनल था, जैसे ही लोड आया डिफॉर्म हुई, वापस से सही होगी। कैसे, किस प्रकार से कि इसके नीचे कोई विस्कस मीडियम है, बहुत ज्यादा विस्कोसिटी वाला मान लीजिए कोई फ्लूइड है, तो जैसे ये आया डिफॉर्म हुई, फिर उसके बाद वापस सही हो गई। डिफॉर्म किस कारण से हुई? फ्लेक्सरल एक्शन के कारण, बेंडिंग के कारण वो डिफॉर्म हो गई यहाँ पर। तो एक स्लैब जैसे एक्ट करती है वैसे। Rigid pavements are designed by elastic plate theory, इसके अकॉर्डिंग हम रिजिड pavements को डिजाइन करते हैं। पर्पस जो आपका बेस या सब बेस कोर्स है रिजिड pavement के अंदर वो क्या है? पंपिंग को प्रिवेंट करना, नीचे की जो सॉइल है वो मॉइस्चर के साथ जो है पंप अप होके सरफेस के ऊपर ना आ जाए। तो इसके अंदर फेलियर के कारण क्या हो सकते हैं? पहला फटीग क्रैक फेलियर, जो हमने पहले ही बात की थी, जो क्रैक्स आ जाते हैं। थर्मल क्रैकिंग, थर्मल टेम्परेचर की वजह से आ जाते हैं, ये नीचे टेंसाइल स्ट्रेन आने की वजह से आ जाते हैं। नेक्स्ट आता है मड पंपिंग। मड पंपिंग के अंदर आप इस प्रकार से पहले एक इमेज देख लीजिए तो आपको थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि क्या होता है। तो जो भी आपकी pavement है, रिजिड pavement, जो भी स्लैब है कंक्रीट की, उसके नीचे जो भी मटेरियल प्रेजेंट है, जो सॉइल प्रेजेंट है, अगर उसके अंदर पानी आ जाए वहां पर और ऊपर से लोड आ रहा है तो इन क्रैक्स के थ्रू क्या हो जाएगा, वो बाहर आना शुरू हो जाएगा, उस मटेरियल को साथ में ले आएगा, जिसे हम बोल देते हैं कि वो क्या है, मड पंपिंग हो रहा है। वो क्या हो रहा है, मड पंपिंग हो रहा है।
नेक्स्ट, अब बात करते हैं हम Pavement Design की। बिल्कुल बेसिक बातें जो हैं वो अभी हम पढ़ लेते हैं, आईआरसी क्या कहता है, फिर जो डिजाइन वाला पोर्शन है वो कल के सेशन में स्टार्ट करेंगे, लेकिन अभी सेशन एंड नहीं हुआ है। Pavement Design के बारे में बातें करते हैं। Pavement को डिजाइन करेंगे तो Pavement को डिजाइन करेंगे तो किसके लिए डिजाइन करेंगे? एक छोटी सी कार के लिए करेंगे, बस के लिए करेंगे, ट्रक के लिए करेंगे, किसके लिए करेंगे? तो Pavement अगर हम छोटे मोटे व्हीकल्स की बात करेंगे, बाइक की व्हीकल, आपका कार हो गया, ऐसे अगर इनके लिए डिजाइन करें तो हैवी लोड वाले जो हमारे व्हीकल्स हैं उनके लिए Pavement जो है वो फेल हो जाएगा। तो इसीलिए जो मैक्सिमम लोड कैरी कर सकता है, और मैक्सिमम लोड कौन कैरी कर सकता है? कमर्शियल व्हीकल्स या जो ऐसे व्हीकल जो हैवी लोड लेके चलते हैं उनकी बात करते हैं, या फिर आप कह लीजिए हैवीली लोडेड जो ट्रक्स होते हैं, वही होगा कि उनके अंदर सबसे ज्यादा वेट हो सकता है। तो उनके अकॉर्डिंग अगर हम डिजाइन कर देंगे तो जो आपके पर्सनल व्हीकल्स हैं उनमें तो कोई प्रॉब्लम आएगी ही नहीं, वो इजीली Pavement उनके लिए तो सेफ रहेगा ही रहेगा, खराब नहीं होगा वहां पर। तो Pavement Design करते वक्त ध्यान इस बात का रखेंगे हम कि हम डिजाइन करेंगे किसके लिए, हैवी लोड के लिए डिजाइन करें या फिर कमर्शियल व्हीकल्स के लिए डिजाइन करें। जैसे ज्योमेट्रिक डिजाइन की बात कर रहे थे तो हमने ज्योमेट्रिक डिजाइन को किस तरीके से डिजाइन किया, हमने इस तरीके से डिजाइन किया कि जो फास्ट मूविंग व्हीकल है, सबसे तेज जो व्हीकल जा रहा है, या 98% ऑफ द व्हीकल्स जिस स्पीड पे मूव कर रहे हैं, जिससे कम पे मूव कर रहे हैं, उसके लिए डिजाइन कर दिया 98 परसेंटाइल स्पीड के लिए, ताकि मैक्सिमम वाला भी जाए वो भी सेफ रहे वहां पर। फिर हमने मिनिमम वाले को भी बात कर ली कि जैसे अगर सुपर एलिवेशन के केस में बात की कि वहां पे एक स्लो मूविंग व्हीकल भी जा रहा है तो सुपर एलिवेशन वाले कर्व के ऊपर वो टॉपल ना हो जाए, क्योंकि आउटर रेज ज़्यादा रेज ना कर दें हम, इसके लिए वहां पर हमने डिजाइन स्पीड का 75% कंसीडर कर लिया था। तो ऐसी सारी बातें हम ध्यान में रखते हैं। अब Pavement के डिजाइन में भी यही बात ध्यान में रखेंगे कि जब Pavement को डिजाइन किया जा रहा है तो हम मैक्सिमम लोड के लिए कर देंगे, तो जो कम लोड वाले व्हीकल्स हैं उनके लिए तो Pavement ड्यूरेबल रहेगा ही रहेगा। तो आईआरसी क्या कहता है? आईआरसी कहता है पहली बात तो कि हैवी लोड या फिर कमर्शियल व्हीकल्स के लिए हम डिजाइन करेंगे Pavement को। As per IRC vehicles having load greater than 3 tons, 3 ton से ज्यादा जिनका लोड होता है उन्हें कह देंगे हम कि वो कमर्शियल व्हीकल है। 3 टन से ज्यादा लोड जिनका होगा उन्हें कहेंगे कि कमर्शियल व्हीकल है वो, और उसके अकॉर्डिंग ही हमारा Pavement का डिजाइन किया जाएगा। अब क्या-क्या फैक्टर्स होते हैं एक Pavement के डिजाइन के अंदर? पहला है कि मैक्सिमम व्हील लोड कितना आ सकता है, मैक्सिमम से मैक्सिमम लोड कितना है, फिर कॉन्टेक्ट प्रेशर कितना बन रहा है Pavement के साथ जो है। अगर हम व्हील की बात करेंगे तो ये आपका व्हील है। अब इस व्हील को ऐसा क्यों बना दिया, व्हील आपका एक्चुअल में थोड़ा सा आप थ्री डी में देखेंगे तो वो व्हील आपका आपको कुछ ऐसा देखने को मिल रहा होगा, तो इसका सिर्फ इस पोर्शन को देख रहे हैं आप, पीछे से देख रहे हैं, कोई व्हीकल जा रहा है उसको पीछे से देख रहे हैं तो आपको ऐसा ही रेक्टेंगुलर शेप ही दिखेगा, तो इसीलिए हम इसको ऐसा दिखाएंगे अभी। तो जो आपके पास व्हील है उस व्हील के नीचे का जो सरफेस है, अब इसको टॉप व्यू से अगर देखेंगे तो यहाँ पर एक सर्कुलर कॉन्टैक्ट एरिया मानते हैं, डिजाइन पॉइंट ऑफ व्यू से हम मानते हैं कि जो आपका व्हील रखा हुआ है इस तरीके से, ये जो आपका व्हील रखा हुआ है, अब टॉप व्यू से अगर देखेंगे आप इसको तो नीचे बॉटम पे सर्कुलर एरिया बनता है, तो जो भी लोड आएगा वो इस एरिया के ऊपर आता है। तो यहाँ पर कितना ये प्रेशर बना रहा है, कॉन्टैक्ट प्रेशर कितना है, टायर के अंदर प्रेशर कितना है, टायर प्रेशर कितना है, रिजिडिटी फैक्टर की बात करेंगे, ये सारी बातें देखेंगे। Multiple and equivalent single wheel load, एक व्हील के ऊपर लोड कितना आ रहा है, एक व्हील के ऊपर लोड कितना आ रहा है, इक्विवेलेंट व्हील लोड कितना है। चलिए, various factor involve in pavement design, maximum wheel load कितना आ सकता है, कॉन्टेक्ट प्रेशर कितना है, multiple and equivalent single wheel load, पूरे व्हीकल पे कितना लोड आया, उसमें से फ्रंट एक्सेल पे कितना गया, पीछे के एक्सेल पे कितना है। एक्सेल समझते हैं ना, दो व्हील जिससे कनेक्टेड होते हैं उसे एक्सेल बोल देते हैं। तो ये आपके पास एक व्हील, ये दूसरा व्हील जिससे कनेक्टेड है एक्सेल, तो ये आपके व्हीकल का फ्रंट एक्सेल हो गया। इसी तरीके से एक रियर पीछे वाला एक्सेल हो जाएगा। तो आपका जो व्हीकल है उस पर टोटल लोड कितना आया, उस टोटल लोड में से यहाँ टोटल लोड कितना आया उसमें से फ्रंट पे, फ्रंट एक्सेल पे कितना गया, रियर पे कितना गया, फिर इस फ्रंट से इस व्हील पे कितना गया, इस व्हील पे कितना गया, रियर में इस पे कितना, इस पे कितना। तो इस तरीके से हम बात करेंगे कि इक्विवेलेंट सिंगल व्हील लोड, एक व्हील पर इक्विवेलेंट कितना लोड आ रहा है, इसके बारे में बात करेंगे। रिपीटेशन ऑफ लोड, बार बार लोड जो है वो लग रहे हैं वहां पर, इसके बारे में हम देखेंगे। जैसे अगर किसी व्हीकल के ऊपर अगर हम बात करें, 300 किलो न्यूटन लेते हैं यहाँ पर, अगर ग्रॉस लोड आ रहा है तो कैसे कंसीडर किया जाता है। इसके अंदर हम ये मानेंगे कि इसका 120 किलो न्यूटन जो है वो फ्रंट व्हील पे आ रहा है या फिर फ्रंट एक्सेल पे आ रहा है, व्हील पे नहीं एक्सेल पे आ रहा है। फिर उसके बाद 180 किलो न्यूटन जो है वो रियर एक्सेल के ऊपर आ रहा है। तो रियर एक्सेल में अगर हमने माने कि दोनों तरफ दो दो व्हील्स हैं तो अब ये कितना ट्रांसफर हो जाएगा, 180 किलो न्यूटन था, 90 इस तरफ 90 इस तरफ, एक व्हील के ऊपर कितना आ जाएगा, 45 45 आ जाएगा यहां पर। अगर 300 टोटल आ रहा था, 120 मानेंगे फ्रंट पे, 180 रियर के ऊपर, 180 रियर में आया। अब रियर के एक्सेल के अंदर चार व्हील्स हैं तो हर एक पे 45 आ गया यहाँ पर। फ्रंट वालों पे 120 आया था, हर एक पर 60 किलो न्यूटन जो है यहाँ पर आ गया। इस प्रकार से हम कंसीडर करके चलते हैं।
क्लियर? चलो यहां से शुरू करेंगे, यहां से थोड़ा डिजाइन वाला न्यूमेरिक पोर्शन जो है वो हमारा शुरू हो जाएगा, तो इसको अगले स्ट्रेच के अंदर करेंगे। अभी आज जो है आपको पूरी कहानी समझ आ गई है कि Pavement Design में हम क्या करने वाले हैं, तो यहां से क्या बातें आईआरसी बोलता है, क्या क्या चीजें हमें करनी है, वो नेक्स्ट सेशन में हम शुरू करेंगे। कुछ बातें मैं आपको जरूरी बता देता हूं आज के लिए। आज की जो अगर हम बात करें, आज की जो हमारी स्पेशल क्लास है वो 3 पीएम पे होगी। आज जो Unacademy की स्पेशल क्लास है, जो प्रैक्टिस सेशन हम करते हैं, वो होगी 3 पीएम पर। Unacademy स्पेशल क्लास जो हमारी शाम को 8 बजे होती है, आज वो 3 पीएम पे होगी। उसके बाद इवनिंग के अंदर कोई क्लासेस नहीं होंगी आज, तो आप अपना रिवाइज कर सकते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि 23 24 अक्टूबर तक आप पढ़ लीजिए, जो आपको जो पेंडिंग क्लासेस आपकी बची हुई हैं, जो सेशंस आपने देखने हैं, कोई नोट्स अपडेट करने हैं, कुछ भी करना है, 23 24 तक आप कर लीजिएगा। जिसके बाद हम फिर से एक नया जो है ब्रश अप सेशन शुरू करेंगे, जिसके अंदर आप जो है बहुत अच्छे से और फर्दर प्रैक्टिस कर पाएं, जो आपने अभी तक पढ़ लिया उसको और कैसे इंप्रूव करना है, या फिर जो अब पढ़ना शुरू करेंगे वो भी वहां से बिगिन कर सकते हैं। तो तब तक मैं ये कहूंगा आपको कि 23 24 तक एक बार आप सारी चीजें जो है जितनी भी हमने पढ़ ली हैं, जितने सब्जेक्ट हमने पढ़ लिए, उनको वाइंड अप कर लीजिए, प्रिपेयर कर लीजिए अपने आप को मेंटली कि अब एक और फिर से एक और स्प्रिंट के लिए, एक और फिर से रन के लिए आपको तैयार हो जाना है, जिसके अंदर, क्योंकि अभी देखिए अभी तक जो टाइम ऐसा चल रहा था जिसके अंदर आपको मतलब एग्जाम जो है वो होगा नहीं होगा, ऐसे वाली अनसर्टेनिटीज ज़्यादा थी कोविड सिचुएशंस के कारण। लेकिन अब आने वाला समय ऐसे जब एग्जाम्स शुरू हो जाएंगे तो अब हमें उसी तरीके से we should tie our laces और वी शुड गेट रेडी कि अब कैसे भी सिचुएशन आ जाए, एकदम से एग्जाम आ जाए, एकदम से कोई नोटिफिकेशन आ जाए, तो ऐसा ना हो कि अब क्या करें, अब कहाँ भागे, कौन सा बैच ज्वाइन करें, कौन सा क्या करें। हम पहले से प्रिपेयर्ड हों, तो जैसे कोई सिचुएशन, जैसे कोई अपॉर्चुनिटी आती है, हम उसको ग्रैब कर लें। देखो दुनिया में मेहनत बहुत लोग करते हैं, सब लोग जानते हैं कि हाँ हम मेहनत कर लेंगे ज़रूरत पड़ने पर, लेकिन बात ये आती है कि जब ज़रूरत पड़ती है या कोई अपॉर्चुनिटी आती है उसे कौन ग्रैब करता है। ठीक है, हर कोई सचिन शाहरुख तो नहीं बनता ना, कौन बना कि जब अपॉर्चुनिटी आई उनके पास उस टाइम उन्होंने उसको जाने नहीं दिया। इसी तरीके से हमें प्रिपेयर्ड रहना होगा कि जब भी कोई अपॉर्चुनिटी आती है हम उसे मिस नहीं होने देंगे, उसमें किसी भी प्रकार की कोई ढील बरतेंगे नहीं, हम एकदम तैयार रहेंगे। इसीलिए हमारी जो तैयारी है, पढ़ाई है, उसको हम समय से करते चल रहे हैं और अब उसको और अच्छे से हम एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएंगे। तो आप लोग जो हैं, अगर आप में से बहुत सारे नए मित्र भी होंगे, वो भी बिल्कुल एकदम अपने आप को मेंटली प्रिपेयर कर लीजिए कि हाँ अब जो है वो जोर शोर से पढ़ाई शुरू कर देनी है हमें। और जिन्होंने पढ़ रखा है, जिन्होंने सब कुछ रिवाइज भी कर रखा होगा, उनके लिए भी बहुत अच्छे सेशंस जो हैं वो शुरू होने वाले हैं अभी। तो आप कुछ दिन है आपके पास, एक वीक है ये वाला पूरा वीक, इस वीक के अंदर अपनी सारा जो भी बैकलॉग काम है वो सारा वाइंड अप कर दीजिए, फिनिश कर लीजिए।
ठीक है दोस्तों, थैंक यू सो मच। अगर आपने इस सेशन को अभी तक लाइक नहीं किया है तो आप लाइक कर सकते हैं। Civil 101 पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जो बटन है उसको हिट कर दीजिए, उस पर थोड़ा सा स्ट्रेस लगा दीजिए, जिससे कि वहां पर एक बेल आइकन भी आ जाएगा, उसको भी आप प्रेस कर सकते हैं। जैसे ही कोई Civil 101 चैनल से वीडियो आएगी, कोई लाइव स्ट्रीम आएगी, आपके पास नोटिफिकेशन आएगा, जिससे कि आप अपडेटेड रहेंगे कि क्या चल रहा है इस यूट्यूब चैनल के ऊपर। आपको पता है कि ये अपना जो चैनल है ये सिर्फ और सिर्फ डेडिकेटेड है civil engineering और civil engineering से भी जो हमारे एग्जाम्स की, जो हमारे भविष्य के लिए काम की चीज़ें हैं उन्हीं से रिलेटेड। तो कोई भी ऐसी अननेसेसरी डिस्टर्बेंस वाला एलिमेंट जो है आपके पास नहीं आएगा, तो आप बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, आप ही के लिए है, बाकी आपकी मर्जी। अगर आपको लगता है कि ये जो वीडियोस हैं आपके लिए हेल्पफुल होती है तो आप लाइक कर सकते हैं और कमेंट करके हमें बता भी सकते हैं। साथ ही साथ में आपके जो भी वैल्यूएबल फीडबैक्स हों, वैल्यूएबल सजेशंस हों, आपको लगता है कि क्या चीज़ ऐसी है जो और हमारे जो भी हमारा पढ़ाई का तरीका है, आज तक जो भी हम पढ़ रहे हैं, कैसा भी हो चाहे वो, वो हम इम्प्लीमेंट करके हम हमारे जो पढ़ाई का प्रोसेस है उसे और इम्प्रूव कर सकते हैं और बेटर कर सकते हैं और अच्छे से इनोवेट कर सकते हैं उसको हम, तो वो आप सजेस्ट कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं हमारे साथ। Thank you so much, take care और मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।